जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा। कुछ पॉइंट है जो आपके वेलफेयर से रिलेटेड उठाए गए हैं और दोस्तों ये पॉइंट उठाए हैं किसी अधिकारी ने और आपके वेलफेयर से रिलेटेड इसमें और कुछ पॉइंट जोड़े हैं जिसमें OROP 3 इंक्लूड है, ECHS की फैसिलिटी इंक्लूड है, CSD इंक्लूड है, मिलिट्री सर्विस पे इंक्लूड है, सारी चीजें इसमें इंक्लूड है। और दोस्तों पूरे पॉइंट बनाकर शेयर करें हर एक ग्रुप में, भारत सरकार तक पहुंचाए हैं। और ये आपसे गुजारिश करिए कि इन पॉइंटों को आप भारत सरकार तक पहुंचाएं ताकि जो आपकी मांगे हैं वो पूरी की जा सके। तो दोस्तों इसमें pension रिवीजन को लेकर भी मुद्दे हैं और भी बहुत सारे नए-नए मुद्दे हैं। तो दोस्तों सारे पॉइंट ये समझेंगे जो किसी ऑफिसर ने उठाए हैं आपके लिए। तो दोस्तों सारी चीज मैं आपको समझाऊंगा, इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेके आखिरी तक देखेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि वेलफेयर से जुड़ी जो नई-नई जानकारी आती है, नए-नए मैसेज आते हैं, नए-नए मुद्दे जो उठते हैं, वो सारी चीजें आपको समझाई जाती हैं इस चैनल के माध्यम से। और pension से रिलेटेड जो आपकी प्रॉब्लम चलती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है इस चैनल के माध्यम से। तो इसके लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं या फिर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है Rakshit khanna। चलते हैं दोस्तों उन पॉइंट की तरफ जो आपके वेलफेयर से जुड़े हुए हैं। दोस्तों ये सारे पॉइंट हैं आपके वेलफेयर से रिलेटेड और ये पॉइंट उठाए हैं कर्नल सी टी रासू जी ने जो रिटायर्ड हैं। इन्होंने उठाए पूर्व सैनिकों की मांगों के मुद्दे भारत सरकार के सामने। जैसा मैंने आपको बताया सारी चीजें दोस्तों इसमें नई हैं और कुछ पुरानी भी हैं जो भारत सरकार के सामने पहुंचाई हैं इन अधिकारी ने। सबसे पहला पॉइंट OROP 1 और 2 की विसंगतियों को दूर करना, फिर 7cpc की विसंगतियों को दूर करना। और दोस्तों ये कदम उठाया है इन ऑफिसर ने भारत सरकार के सामने ये मांग रखकर, क्योंकि दोस्तों जब तक आपकी वन रैंक वन pension की विसंगतियां दूर नहीं होगी, जब तक pension में प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी। इसलिए इन अधिकारी ने यह गुहार लगाई है कि सबसे पहले वन रैंक वन pension की जो विसंगतियां हैं उसे दूर करे भारत सरकार, चाहे वो वन रैंक वन pension 1 हो या फिर 2 हो। फिर 7cpc की जो विसंगति है, यानी सातवें पे कमीशन में जेसीओस की जो pension कम हो गई, उनकी pension पे जो नुकसान हो रहा है 7cpc की पे मैट्रिक्स के अनुसार उनकी pension कम हो रही है, तो इस विसंगतियों को भी दूर करे भारत सरकार। तो पहला पॉइंट तो यह है। फिर है Msp का मुद्दा, मिलिट्री सर्विस पे का मुद्दा। जैसा आपको पता है दिल्ली हाई कोर्ट में इसका केस चल रहा है, तो ये अधिकारी चाहते हैं कि मिलिट्री सर्विस पे का मुद्दा भी जल्दी से जल्दी हल हो जाए दिल्ली हाई कोर्ट से, और इसका फैसला ORJC उसके पक्ष में हो।
फिर दोस्तों अगला पॉइंट, OROP 3 टाइम पर अनाउंस हो, यानी 1 जुलाई 2024 को। तो दोस्तों इनका कहना है OROP 3 भी भारत सरकार जल्दी से जल्दी दे, इसमें लेट लतीफी ना करे। जैसा कि OROP 3 का टाइम है 1 जुलाई 2024 से, तो उसी टाइम वो रिलीज हो जाए भारत सरकार के द्वारा, इसमें लेट लतीफी भारत सरकार बिल्कुल भी ना करे। तो OROP 3 का भी इसमें पॉइंट है। फिर है दोस्तों ECHS का पॉइंट, ECHS को आवश्यक धनराशि आवंटित हो मिनिस्ट्री द्वारा। जी हाँ दोस्तों, कई बार ECHS में पैसे की कमी पड़ती है, वो पूरा पैसा बराबर जाता ही नहीं है, जिससे पूर्व सैनिकों को, जवानों को दिक्कत होती है इलाज के लिए। तो दोस्तों मिनिस्ट्री द्वारा ECHS को प्रॉपर फंड दिया जाए, जिससे प्रॉपर एलोकेशन हो सके जवानों के बीच, पूर्व सैनिकों के बीच, और अच्छी सुविधाएं मिल पाए भूतपूर्व सैनिकों को या फिर जवानों को। तो ECHS में फंड की जो कमी है वो नहीं होनी चाहिए, प्रॉपर फंड अलॉट किया जाए ECHS को मिनिस्ट्री द्वारा। फिर दोस्तों अगला पॉइंट CSD का, CSD आउटलेट खोले जाएं सारे जिलों में जहां पर अवेलेबल नहीं है, यानी डिस्ट्रिक्ट में, जिलों में, राज्यों में CSD के आउटलेट खोले जाएं, CSD की जो सुविधाएं हैं वो बेहतर करी जाएं, जिससे पूर्व सैनिकों को कोई दिक्कत ना हो। फिर दोस्तों अगला point, ex serviceman welfare department खोले जाएं हर एक डिस्ट्रिक्ट में, यानी ex servicemen वेलफेयर के जो डिपार्टमेंट है, सहायता जो केंद्र है पूर्व सैनिकों के लिए, वो खोले जाएं हर एक डिस्ट्रिक्ट में, हर एक जिलों में, ताकि कोई भी पूर्व सैनिक अपनी समस्या को लेकर उस वेलफेयर डिपार्टमेंट में जा सके और अपनी परेशानी हल कर सके। फिर दोस्तों अगला पॉइंट, भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सभी कार्यालयों में 100% पूर्व सैनिकों को नियुक्त किया जाए। जी हां दोस्तों, भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सभी कार्यालयों में 100% पूर्व सैनिक को नियुक्त किया जाए, वहां पे नियुक्ति करी जाए जवानों की, ताकि वहां का जो कार्य है वो बेहतर हो सके और जो उनके साथी हैं उनको भी हेल्प मिल सके, पूर्व सैनिकों की हेल्प हो सके। तो पूर्व जवानों को वहां पे नियुक्त करा जाए। कहां पर? भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग में। फिर अगला पॉइंट, सचिवालय में या फिर सेक्रेटरीट में पूर्व सैनिक कल्याण विभाग के निदेशक के रूप में ब्रिगेडियर मेजर जनरल रैंक के एक सीनियर सेवानिवृत्त अधिकारियों को नियुक्त किया जाए। यानी सचिवालय में ऊंची पोस्ट पर, हायर पोस्ट पर किसी निदेशक के रूप में, डायरेक्टर के रूप में ब्रिगेडियर को या फिर मेजर जनरल रैंक के अधिकारी को नियुक्त किया जाए वहां पर, ताकि वो वहां की चीजों का जायजा ले सके। फिर अगला पॉइंट, राज्यपाल, मुख्यमंत्री विभाग के मंत्री, डायरेक्टर द्वारा वार्षिक रूप से हर तीन महीने या फिर छह महीने में मीटिंग होनी चाहिए समस्याओं को सुलझाने के लिए। यानी राज्यपाल हो गए, मुख्यमंत्री हो गए या फिर राज्य के मंत्री हो गए, तो हर एक मंत्रियों को, अधिकारियों को, डायरेक्टर्स को एक मीटिंग आयोजित करनी चाहिए पूर्व सैनिक की समस्याओं को सुलझाने के लिए। क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं हर एक दिन आए ना आए दिन कुछ ना कुछ दिक्कतें बढ़ती रहती हैं, चाहे pension से रिलेटेड हो, चाहे सीएसडी से रिलेटेड हो, चाहे ईसीएचएस से रिलेटेड हो, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। तो इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए पहले एक संगठित ग्रुप बनाया जाए, समस्याओं को लिया जाए और फिर एक एक करके उनका निवारण करा जाए। तो हाई लेवल मीटिंग ऑर्गेनाइज हो हर एक छः छः महीने में, तीन तीन महीने में, साल में, ताकि इन समस्याओं को सुलझाया जा सके इनके द्वारा। फिर दोस्तों चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। झंडा दिवस निधि या फिर अनुदान से एकत्रित राशि करी हुई उस राशि को कम्युनिटी हॉल का निर्माण के लिए, सेवा केंद्र बनाने के लिए यूज किया जाए। जैसे झंडा दिवस निधि अनुदान से जो राशि एकत्रित होती है, मोटी राशि प्राप्त होती है, तो उस राशि का इस्तेमाल कुछ ऐसी चीजों पर किया जाए जहां पे पूर्व सैनिकों की समस्या का हल हो सके। जैसे दोस्तों कम्युनिटी हॉल बनाना जहां पे पूर्व सैनिक जा सके, या फिर सेवा केंद्र बनाता, सेवा केंद्र आयोजित करना या फिर बनाना, ताकि पूर्व सैनिक वहां पे जाएं, अपनी समस्या बताएं और उनकी समस्याओं का हल निवारण हो सके। यानी एक तरीके का एक निर्माण करना, किसी भवन का निर्माण करना जहां पे सब पूर्व सैनिक इकट्ठा होकर अपनी समस्या बता सके। फिर दोस्तों अगला पॉइंट, पूर्व सैनिकों या फिर जवानों के लिए हाउसिंग सोसाइटी खोली जाए, जिले में हाउसिंग सोसाइटी खोली जाए जिससे पूर्व सैनिकों को भी इसका लाभ मिल सके। फिर दोस्तों पूर्व सैनिकों के लिए शिकायत दिवस प्रत्येक माह प्रत्येक जिले में नियमित रूप से आयोजित किया जाए। यानी दोस्तों हर एक पूर्व सैनिक की कुछ शिकायतें होती हैं, छोटी-छोटी शिकायतें होती हैं, तो दोस्तों अगर उन शिकायतों का निवारण होता है तो दोस्तों उसको एक दिवस के रूप में मनाना चाहिए कि इस दिन पूर्व सैनिकों की समस्याओं को सुलझाया गया, एक समस्या सुलझाया दिवस मनाया गया। तो दोस्तों इसी पर एक शिकायत दिवस प्रत्येक माह या फिर प्रत्येक जिले में नियमित रूप से मनाना चाहिए, जिसे हम बोलते हैं शिकायत दिवस। फिर अगला पॉइंट, पूर्व सैनिकों के अंतिम संस्कार में जिला सैनिक बोर्ड के एक प्रतिनिधि को राज्य सरकार की ओर से और जिला कलेक्टर की ओर से पुष्पांजलि अर्पित करनी चाहिए। यानी अगर पूर्व सैनिक का कोई अंतिम संस्कार होता है तो उसको सम्मान देने के लिए, उसको सम्मान देने के लिए जिला सैनिक बोर्ड के एक प्रतिनिधि को या फिर जिला कलेक्टर की ओर से पुष्पांजलि अर्पित की जानी चाहिए और उनके परिवार को भी सम्मान मिलना चाहिए।
तो दोस्तों ये सब चीजें हैं जो इस पॉइंट में लिखी हुई है और दोस्तों ये सारे पॉइंट आपके वेलफेयर से रिलेटेड है। इसमें नई नई चीजें भी हैं, कुछ नई नई चीजें इसमें ऐड कर रखी हैं कर्नल सी टी रासू जी ने, और दोस्तों ये भारत सरकार के सामने प्रस्तुत करी है, उनके सामने रखी है ताकि इन मांगों पर विचार हो और एक अलग से इंप्रेशन पड़े पूर्व सैनिकों पर अपनी समस्याओं को सुलझाने के लिए। तो दोस्तों आप इन पॉइंट से सहमत हैं या नहीं हैं, आप नीचे comment करके बताइए, और कौन सी मांगे इसमें आपको सबसे अच्छी लगी और कौन सी मांगे इसमें आपको सबसे अच्छी नहीं लगी, ये भी आप comment करके बताइए। तो दोस्तों यही चीजें मैं आपको समझाने आया था इस वीडियो में। I hope सारी चीजें आप अच्छे से समझ गए होंगे। बाकी आपके क्या विचार हैं आप नीचे comment बॉक्स में रख सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.